नमस्कार साथियों, एक बार फिर से स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel Guruji helpdesk पर। तो दोस्तों HSSC का जो हमने टारगेट बैच जो हमने स्टार्ट कर रखा है, hssc CET का जो हमने टारगेट बैच स्टार्ट किया है स्पेशली फॉर हरियाणा जीके का, उसका आज हमारा ट्वेंटी फोर्थ लेक्चर रहेगा। अब तक हम तेईस लेक्चर कर चुके हैं। हर लेक्चर में आपको फिफ्टी क्वेश्चन करवाए जाते हैं। साढ़े ग्यारह सौ क्वेश्चन जो है आपको अभी तक करवाए जा चुके हैं। और ये वही क्वेश्चन है दोस्तों जो आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के अंदर पूछे गए हैं, हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के एग्जाम्स के अंदर, एचपीएससी के एग्जाम के अंदर और एचटेट के एग्जाम्स के अंदर। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना, आप सबका काफ़ी सपोर्ट मिला है मुझे, और एक लाइक ज़रूर कर देना। आपके एक लाइक से मुझे काफ़ी ज़्यादा मोटिवेशन मिलता है। और चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, हमारा पहला क्वेश्चन देखेंगे, हरियाणा का कालिदास कौन है? तो हरियाणा का कालिदास कहा जाता है भाई पंडित लक्ष्मीचंद को। किसको? पंडित लक्ष्मीचंद को। सेकंड क्वेश्चन है, हरियाणा का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो हरियाणा का शेक्सपियर कहा जाता है दीपचंद बैमन को। किसको? दीपचंद बैमन को। हरियाणा में कौन सा नृत्य महाभारत काल से चला आ रहा है? तो धमाल नृत्य हरियाणा के अंदर महाभारत से चला आ रहा है। स्लेट पत्थर हरियाणा में सर्वाधिक किस स्थान पर पाया जाता है? तो ये रेवाड़ी जिले में पाया जाता है भाई। कहाँ पर? रेवाड़ी में। ज्योति समाचार पत्र किसने निकाला? प्रहलाद शर्मा ने निकाला था। ज्योति समाचार पत्र किसने? प्रहलाद शर्मा ने। नेक्स्ट है, भारत निर्माण समाचार पत्र किसने निकाला था? चंद्रभान गुप्ता ने। समाचार पत्र निकाला था चंद्रभान गुप्ता ने। रंगीला मुसाफिर समाचार पत्र किसने निकाला? प्यारे लाल ने। किसने निकाला था? प्यारे लाल ने। पपीते का सर्वाधिक उत्पादन प्रदेश में कहाँ होता है? तो पपीते का सर्वाधिक उत्पादन होता है अंबाला में। कहाँ पर? अंबाला में। विद्युत क्षेत्र की कार्यकुशलता में प्रदेश का कौन सा स्थान है? तो ये है थर्ड, यानी कि तीसरा स्थान है, तीसरी पोजीशन है विद्युत क्षेत्र में, इलेक्ट्रिसिटी क्षेत्र के अंदर कार्यकुशलता में प्रदेश का स्थान है तीसरा। यूएचबीवीएन यानी कि उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम का मुख्यालय कहाँ है? तो ये पंचकुला के अंदर है साथियों, याद रखना पंचकुला में है। और डीएचबीवीएन का मुख्यालय है हिसार के अंदर। हरियाणा के अंदर बिजली वितरण निगम की दो कंपनियां हैं, डीएच और यूएच, डीएचबीवीएन और यूएचबीवीएन। डीएच यानी कि दक्षिण हरियाणा बिजली वितरण निगम और यूएचबीवीएन यानी कि उत्तरी हरियाणा बिजली वितरण निगम लिमिटेड।
तो डीएच का मुख्यालय है हिसार में और यूएच का मुख्यालय है पंचकुला के अंदर। नेक्स्ट है भाई हरिया अरावली गोल्फ मैदान जो फरीदाबाद के अंदर है का डिज़ाइन किस मैदान की भांति बनाया गया है? तो अरावली गोल्फ मैदान जो फरीदाबाद के अंदर है, इसका डिज़ाइन अमेरिका के स्टीफन गोल्फ मैदान की भांति बनाया गया है। सुल्तानपुर पक्षी विहार की खोज किसने की थी? तो ये काफ़ी बार पूछा गया है क्वेश्चन HSSC के द्वारा। सुल्तानपुर पक्षी विहार की खोज की थी पीटर जैक्सन ने। किसने? पीटर जैक्सन ने। सोना कुंड में कौन सा खनिज पदार्थ पाया जाता है भाई? सोना कुंड में पाया जाता है सल्फर। पिनटेल रेस्टोरेंट कहाँ स्थित है? तो पिनटेल रेस्टोरेंट स्थित है यमुनानगर में। कहाँ स्थित है? यमुनानगर में। कौन सा तीर्थ स्थल महर्षि वेदव्यास के आश्रम से जाना जाता है? तो बस्थली तीर्थ स्थल जो करनाल के अंदर स्थित है उसको जाना जाता है महर्षि वेदव्यास के आश्रम के नाम से। बादौत तीर्थ स्थल किस ऋषि से संबंधित है? तो पीपलाद ऋषि से संबंधित है बादौत तीर्थ स्थल। तो शाम के पंच तीर्थों को किस नाम से जाना जाता है? तो पांडव तीर्थ कहा जाता है तो शाम के पंच तीर्थों को। कुरुक्षेत्र स्थित गीता भवन को किस नाम से जाना जाता है? तो कुरुक्षेत्र पुस्तकालय के नाम से जाना जाता है किस कुरुक्षेत्र के अंदर जो गीता भवन स्थित है उसको। कुरुक्षेत्र स्थित कुबेर तीर्थ किस ऋषि का आश्रम माना जाता है? कुबेर तीर्थ स्थल जो है वो चैतन्य महाप्रभु ऋषि का आश्रम के नाम से जाना जाता है। चैतन्य महाप्रभु ऋषि का आश्रम जो है वो माना जाता है कुबेर तीर्थ स्थल को। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को गीता का उपदेश किस वृक्ष के नीचे दिया था? ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा गया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन अर्जुन को गीता का उपदेश वट वृक्ष के नीचे दिया था। दोस्तों जहाज कोठी संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो जहाज कोठी संग्रहालय स्थित है हिसार जिले के अंदर। कहाँ स्थित है? हिसार के अंदर। परिवहन संग्रहालय कहाँ स्थित है? गुरुग्राम में स्थित है परिवहन संग्रहालय। पंचवटी मंदिर कहाँ स्थित है? पंचवटी मंदिर स्थित है पलवल के अंदर। और पलवल का, पलवल को जिले का दर्जा कब प्राप्त हुआ था? 2008 में हुआ था। नेक्स्ट है गुरुद्वारा नौवीं पातशाही कहाँ स्थित है? तो ये धर्मनगरी कुरुक्षेत्र में स्थित है गुरुद्वारा नौवीं पातशाही। कुरुक्षेत्र स्थित बिड़ला मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो कुरुक्षेत्र स्थित स्थित बिड़ला मंदिर का निर्माण जो है वो जुगल किशोर ने 1955 में करवाया था। कब करवाया था? 1955 में। और दोस्तों बिड़ला मंदिर ये वही मंदिर है जिसकी दीवारों पर श्रीमद् भगवत गीता के श्लोक लिखे हुए हैं। किसके? श्रीमद् भगवत गीता के श्लोक लिखे हुए हैं बिड़ला मंदिर की दीवारों पर। मारकंडा नदी का प्राचीन नाम क्या है? तो अरुणा नदी कहा जाता था प्राचीन समय में मारकंडा नदी को। पूर्व हरियाणा की नदी कौन सी है? तो यमुना नदी है पूर्व हरियाणा की नदी।
नेक्स्ट है, सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्य जीव अभयारण्य कहाँ स्थित है? तो सिरसा जिले के अबूब शहर में स्थित है सर्वाधिक क्षेत्रफल वाला वन्य जीव अभयारण्य। न्यूनतम क्षेत्रफल वाला वन्य जीव अभयारण्य कौन सा है? तो ये कुरुक्षेत्र का छिलछिला वन्य जीव अभयारण्य है दोस्तों। चौधरी देवीलाल की समाधि स्थल का क्या नाम है? तो चौधरी देवीलाल की समाधि स्थल का नाम है संघर्ष स्थल। क्या नाम है? संघर्ष स्थल। चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल का नाम है किसान घाट। किसान घाट चौधरी चरण सिंह के समाधि स्थल का नाम है। और इनके नाम पर यूनिवर्सिटी कहाँ स्थित है? तो हिसार में स्थित है। कहाँ स्थित है? हिसार में। नेक्स्ट है, हरियाणा में पहली बार चुनाव कब हुए थे? तो 1967 में, यानी कि उन्नीस सौ सतासठ में चुनाव हुए थे हरियाणा के अंदर पहली बार। प्रदेश में सर्वाधिक ईसाई धर्म के लोग किस जिले में रहते हैं? तो सर्वाधिक ईसाई धर्म के लोग रहते हैं दोस्तों फरीदाबाद में। कहाँ रहते हैं? फरीदाबाद में ईसाई धर्म के लोग रहते हैं। सिख धर्म के लोग कहाँ रहते हैं? काफ़ी बार बता चुका हूँ मैं, लास्ट लेक्चर के दौरान भी शायद बताया था। सिख धर्म के लोग कहाँ रहते हैं? सिरसा के अंदर। सर्वाधिक सिख धर्म के लोग रहते हैं सिरसा में। कहाँ पर है? सिरसा में। हरियाणा प्रदेश में अब भूमि की पैमाइश किस ऐप से होगी? तो ई पैमाइश ऐप से होगी दोस्तों हरियाणा के अंदर भूमि की पैमाइश। माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली देश की कम उम्र की महिला पर्वतारोही कौन है? तो शिवांगी पाठक है दोस्तों सबसे कम उम्र की महिला पर्वतारोही। महिला पर्वतारोही शिवांगी पाठक का संबंध किस जिले से है? तो यह हिसार जिले से बिलोंग करती है महिला पर्वतारोही शिवांगी पाठक। दीनबंधु छोटू राम कुश्ती अकेडमी कहाँ खोली गई है? तो ये सोनीपत के खरखोदा में खोली गई है दोस्तों। कहाँ पर? सोनीपत के खरखोदा में। गोबरधन योजना कहाँ से शुरू की गई? तो नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट जो करनाल के अंदर स्थित है वहाँ से शुरुआत की गई थी गोबरधन योजना की। दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना मत भूलिएगा, आप सबका काफ़ी सपोर्ट मिल रहा है, ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखना। और ये 1500 जो क्वेश्चन हमने स्टार्ट किया ना दोस्तों, ये और कहीं से नहीं उठाए गए, ये वहीं से उठाए गए क्वेश्चन है जो आपके प्रीवियस ईयर के एग्जाम हुए हैं, जितने भी 15 सालों के अंदर एग्जाम हुए हैं, H S S C, H P S C और एच टेट के अंदर जितने भी एग्जाम हुए हैं पिछले 15 सालों के अंदर, उनमें जो भी हरियाणा जीके के क्वेश्चन पूछे गए ना, वही क्वेश्चन इन ये जो टारगेट बैच हमारा चल रहा है इसके अंदर इंक्लूड किए गए हैं। हरिया हिसार की बेटी शिवांगी ने कितनी वर्ष की आयु में माउंट एवरेस्ट फतेह कर नया रिकॉर्ड स्थापित किया? तो 16 वर्ष की आयु में शिवांगी ने माउंट एवरेस्ट फतेह करके नया रिकॉर्ड जो है वो कायम किया है, स्थापित किया है। मई 2018 में जनता को समर्पित केजीपी यानी कि कुंडली गाजियाबाद पलवल एक्सप्रेसवे जो है वो कहाँ तक फैला है? तो केजीपी नाम से ही पता चला होगा, कुंडली गाजियाबाद पलवल तक ये फैला है। कुंडली से लेकर गाजियाबाद से होकर पलवल तक ये जो एक्सप्रेसवे है वो फैला गया है।
एनएचएआई द्वारा सबसे कम समय में तैयार देश का पहला अत्याधुनिक एक्सप्रेसवे कौन सा है? तो केजीपी ईस्टर्न पेरिफेरल एक्सपे है, एक्सप्रेसवे है इसका नाम, जो एनएचएआई के द्वारा बनाया गया है। ये कुंडली से होकर पलवल तक जाता है, कुंडली, गाजियाबाद और पलवल। नेक्स्ट है केजीपी एक्सप्रेसवे कितने दिनों में तैयार हुआ? तो ये 500 दिनों में जो है सबसे कम समय में तैयार किया गया है, 500 मात्र 500 दिनों में तैयार किया गया है। फतेहाबाद जिले के किस युवा ने मई 2018 में माउंट एवरेस्ट पर तिरंगा फहराया था? तो नवदीप बाजिया ने फहराया था। किसने? नवदीप बाजिया ने। अंतर्राष्ट्रीय बांसुरी वादक बाबा कांसीनाथ, जिनका मई 2018 में निधन हुआ था, उनका जन्म कहाँ हुआ था? तो सिरसा जिला के जोरड़ नाली जोरड़ नाली गांव में हुआ था। जोरड़ नाली गांव में हुआ था सिरसा जिला के। बांसुरी वादक थे, अंतर्राष्ट्रीय बांसुरी वादक थे बाबा कांसीनाथ। कवि तुलसीदास शर्मा दिनेश का संबंध किस जिले से है? तो उनका संबंध है भिवानी जिले से। भिवानी में और क्या फेमस है? चौधरी बंसीलाल यूनिवर्सिटी CBLU काफ़ी बार चर्चा में रहती है। और HBSC आप सब लोग जानते होंगे, HBSC Haryana board of school education जो हिसार के अंदर स्थित है, वो सॉरी भिवानी के अंदर स्थित है। तो बंसीलाल यूनिवर्सिटी और हरियाणा बोर्ड जो है, हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड, दोनों ही भिवानी के अंदर स्थित है। नेक्स्ट है गुरुग्राम शहर का नाम किसके नाम पर पड़ा था? तो गुरु द्रोणाचार्य के नाम पर रखा गया था गुरुग्राम का नाम। सूरजकुंड का निर्माण किसने करवाया था? तो राजा सूरजपाल अनंगपाल द्वितीय जिनको कहा जाता है, उन्होंने करवाया था सूरजकुंड का निर्माण। मनरेगा की शुरुआत कब की गई थी? तो 2 फरवरी 2006 में की गई थी मनरेगा की शुरुआत। 2 फरवरी 2006 में की गई थी मनरेगा की शुरुआत। प्रथम चरण में मनरेगा में प्रदेश में के कितने जिले शामिल थे? तो पहली बार जो पहला चरण लागू किया गया था मनरेगा का 2 फरवरी 2006 को, उसमें हरियाणा के दो जिले शामिल थे, सिरसा और महेंद्रगढ़। सिरसा और महेंद्रगढ़, और दोनों के अंदर यूनिवर्सिटी कौन सी है? सिरसा के अंदर है चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी, चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी, और महेंद्रगढ़ के अंदर है central university of Haryana. Central university of Haryana कहाँ स्थित है? जंतपाली महेंद्रगढ़ के अंदर स्थित है। संपूर्ण हरियाणा में मनरेगा योजना कब लागू की गई थी? तो संपूर्ण हरियाणा की अगर हम बात करें तो 1 अप्रैल दो हज़ार आठ में लागू की गई थी। कब? 1 अप्रैल 2008 के अंदर। और दो जिलों में 2 फरवरी 2006 में लागू की गई थी। तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस करना मत भूलिएगा और वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। आपके सहयोग के बिना कुछ भी मुमकिन नहीं है दोस्तों, और हम आपके लिए नए नए कंटेंट जो है वो आगे लेके आने की कोशिश करेंगे। Thank you, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।